पिहार के जाजा थाने की पुलिस की दबंगई का मामला सामने आया है एक वीडियो सोचल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है जिसमें मामले के निप्तारे के लिए थाने पहुंचे एक शिक्चक और उनके परिजनों को थाना ध्यक्ष ने सरयाम टेरिस्ट बनाने की धंकी दे डाली वारल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि थाना ध्यक्ष राजेश शरण में मामले के निप्तारे के लिए थाने पहुंचे लोगों की बात पूरी नहीं सुनी और उन्हें टेरिस्ट बनाने की धंकी दे दी इसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है किस तरीके से थाना ध्यक्ष खुलेयाम बता रहे हैं कि टेरिस्ट बनाना उनका काम है और वो जब चाहे किसी को भी टेरिस्ट बना सकते हैं पताया जाता है कि किसी मामले को लेकर एक शिक चक जाजा थाने पहुँचे थी उन्होंने जब बातचीत शुरू की तो थाना ध्यक्ष गरम हो गए और शिकायत करने आये लोगों को टेरिस्ट बनाने की धंकी देने लगे उनका गुस्सा इतना बढ़ गया कि उन्होंने शिकायत करताओं से कहा कि तुम लोगों पर काल मंडर आ रहा है वीडियो के सोशल मीडिया पर वाइरल होने पर उच अधिकारियों ने मामले का संग्यान लिया और पूरे मामले की जाच करने की बात कही वीडियो में देखा जा सकता है कि शिकायत करता को किस तरह डराने की कोशिश की जा रही है बिहार पूलिस के कारना में अकसर सामने आते रहते हैं अभी हाली में बिहार पूलिस के टुटर हैंडल से पीए मोधी को लेकर गाय गए एक गीत के पोस्टर को शेयर कर दिया गया था जिस पर बीजेपी ने चुटकी भीली थी अब जमूई जी लेके जाजा थाना ध्यक्ष का ये वीडियो वाइरल होने लगा है वीडियो वाइरल होने के बाद पूलिस का कहना है कि ये पत्रकार लोगों का ही मामला था उन लोगों की शिकायत थी कि उन्हें बुला कर खदेड दिया गया और इसी खोलेकर पूश्ताच हो रही थी पूश्ताच के दोरान समझाने की कोशिश की गई तो वीडियो वाइरल हो गया वीडियो दस अप्रेल का बतायो जा रहा है